Be a part of powerful digital news network नवी मुंबई नेटवर्क तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पानी के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें पन्वेल महानगर पालिका शेत्रे में आज 15 नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों के साथ आकड़ा बढ़ कर 234 तक पहुँच चुका है तो चलिए ग्राफिके मादम से समझने की कोशिश करते हैं कि पन्वेल में कुल कितने कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए और अक्टिव केसों की संख्या क्या रही बतादे कि पनवेल में 234 कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई है वही कोरोना से मृत्यों का आकरा साथ पर बना हुआ है रिकवर केसों की संख्या रही 100 वही अक्टिव केसों की संख्या रही 127 ग्राफिक के माधिम से समझनी की कोशिश करते हैं कि अक्टिव केसों की संख्या पनवेल के विभिन विभागों में किती रही सबसे पहले बढ़ते हैं कामोठी की तरफ कामोठे में 94 में कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई है वही आक्टिव केसों की संख्या यहाँ पर 47 है खारगर में 57 कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या रही वही आक्टिव केसों की संख्या रही चालेज न्यू पनविल में 31 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या रही वही आक्टिव केसों की संख्या रही अठारा कलमबोली में कुल 24 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए वही आक्टिव केसों की संख्या रही 19 पनविल में 17 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए आक्टिव केसों की संख्या रही 3 और CISF यहाँ पर 11 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए थे मगर अब तक कोई भी आक्टिव केसों की संख्या नहीं दर्स की गई है तो जले ग्राफिक के माजम से समझने की कोशिश करते हैं कि पनवेल की किन विभागों में सबसे ज़ादा रिकवर्ड केसों की संख्या दर्स की गई है सबसे पहले बढ़ते हैं कामोठी की तरफ कोरोना पॉजिटिव होने के कारण तक्रीबन पांच लोगों की यहाँ पर मौध हो चुकी है वही 42 के करीब रिकवर्ड केसों की संख्या रही है फारगर में एक व्यक्ति की कोरोना की कारण मौध हो चुकी है वही रिकवर्ड केसों की संख्या रही 16 भरी खबर यह रही कि आज 4 लोग कोरोना मुक्त होकर उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया जिनमें शामिल है कामोठे से दो न्यूपन विल से दो आज जो कोरोना पॉसिटिव मरीज पाए गए उनमें शामिल है कामोठे सेक्टर 35 संकल ससाइटी यहाँ पर दो लोग कोरोना पॉसिटिव पाए गए क्यों हुए कोरोना से संक्रमित दरसल कुछ दिनों पहले इस परिव व्यक्ति कोरोना पॉसिटिव पाए गया। बता दे कि ये व्यक्ति मुंबर सिथ मर्चंड नेवी में कारेड़त है। कलंबोली सटे 14 संस्कृति अपार्टमेंट थिसवर्श व्यक्ति यहां से चहाई रहते हैं। कामोटी सेक्टे 10 विक्रम टावर 54 वर्ष एक व्यक्ति यहां से कोरोना पॉजिटिव पाए गया क्यों हुए कोरोना की शिकार दरसल मुंबई महानागर पालिका के घाटकों पर के कारियाले में सेक्योर्टी गाट के तौर पे ये व्यक्ति कारियरत है वही से ही ये व्यक्ति कोरोना संक्रमित होने का अंदाता लगा जा रहा है खारगर सेक्टे 35 H Smith Society यहां पर एक 34 वर्ष व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाए गया क्यों हुए कोरोना संक्रमित? दरसल मुंबई के एरपोर्ट में CISF सुरक्षा रक्षक के तौर पे ये कारियरत है वही से ही ये व्यक्ति कोरोना से संक्रमित हुए ऐसा अंदाता लगा जा रहा है कामोटी सेक्टर 22 तिरुपती सुसाइटी 31 वर्ष एक महिला यहां से कोरोना पॉजिटिव पाए गई क्यों हुई कोरोना से संक्रमित? ये महिला इलाज के काम से लगाता न्यू पन्विल के एक हॉस्पिटल में जाया करती थी वहीं से वे कोरोना संक्रमित होने का अंदाजा लगाय जा रहा है पन्विल तक का मोराज रिवर साइट पार्क 33 वर्ष एक महिला कोरोना पॉजिटिव पाए गई क्यूं हुई कोरोना संक्रमित दरसल ये महिला पन्विल पुलिस थाने में पुलिस करमचारी के तौर पे कारिरत है वही से ही कोरोना संक्रमित होने का अंदाजा लगा जा रहा है कलमबोली सेक्टर 11 गुरु कुटिर कॉमपलेक्स यहाँ पर एक 45 वर्षय महिला कोरोना संक्रमित इस महिला के पतिक पहले ही कोरोना पॉसितिव है जो मुंबई के बस डेपो में कैशियर की तौर पे एक कारिरत है उनकी ही संपर्क में आने से ये महिला भी कोरोना पॉसितिव पाई गए कामोधी सेक्टर 11 महादेव पाटिल सोसाइटी यहाँ पर एक 57 वर्षय व्यक्ति कोरोना पॉसितिव पाई गया क्यों हुए कोरोना से संक्रमित दरसल ये व्यक्ति मुंबई के बस डेपो में कैशियर के तौर पे कारिरत है वही से ही कोरोना संक्रमित होने का अं दादार लगा जा रहा है खारगर सेक्टर 15 गुरु कृपा कुझ विहार सोसाइटी यहाँ पर एक 15 वर्षय लड़की कोरोना पॉसितिव पाई गई क्यों हुए कोरोना के शिकार दरसल इस लड़की के पिता कोरोना पॉसितिव है जो मुंबई के शिवाजी नगर में पु मुंबई माजगाओं में बैंक ओफ इंडिया में क्लग के तौर पी कारियरत हैं वहीं से ही कोरोना संक्रमिंद होरे का अंदाजा लगाय जा रहा है खारकर सेक्टर 5, सावली सुसाइटी, 36 वर्षिय महिला कोरोना पॉसितिव, क्यों हुई कोरोना से संक्रमिंद? इस महिला की पती माहिम बस डेपो में कारियरत हैं जो कोरोना पॉसितिव पाए गए हैं उन्हीं के संपर्क में आने से कोरोना पॉसितिव पाए गए कामोटी सेक्टर आर्ट वरत विनाएक सुसाइटी यहाँ पर एक 36 वर्ष यह महिला कोरोना पॉसिटिव पाई गई हैं बता दे कि यह महिला मुंबई गोवंडी के शताबदी हॉस्पिटल में एक्सरे टेक्नीशन के तौर पे कारेरत हैं और वहीं से ही कोरोना से संक्रमित होने का अंदासा लगाय जा रहा है तो चलिए अब दढ़ाते हैं आख्रों पर नजार कुल कोविट 19 टेस्ट जांच की संख्या पनवेल महानगर पालिका के अंतरगत 1702 तक पहुँच चुकी है कोरोना की कुल मामले 234, कोरोना की एक्टिव केसिस 127, कोरोना की रिपोर्ट प्रलम बे 49, कोरोना पॉजिटिव से नेगेटिव का आख्रा शातक यानि 100 और कोरोना से मृत्नियों का आख्रा साथ दरस किया गया है ब्यूरो रिपोर्ट नवी उंबी नेटवर्प